गुड इवनिंग दोस्तों, मैं उज्जवल प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं Pulse Medico. और आज हम शुरू करने वाले हैं neet class 11th के लिए बायोलॉजी का रिवीजन। तो ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये अर्नस्ट मेयर का है और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पेज है neet के रिगार्डिंग class 11 से, जो अक्सर बच्चे छोड़ देते हैं। और इसमें कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि हमने यहाँ हाईलाइट किया हुआ है। पहला पॉइंट है the Darwin of twentieth century, किसको कहते हैं? तो अर्नस्ट मेयर को कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा दो तीन पॉइंट और हैं, जैसे ही also pioneer the currently accepted definition of biological species. आज के समय में जो बायोलॉजिकल स्पेसीज हैं उनका जो बेसिक है इन्होंने ही दिया था। इसके अलावा ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी इन्हें मिला, जिसमें बाल्जन प्राइज़ था 1983 में, इंटरनेशनल प्राइज़ फॉर बायोलॉजी था 1994 में, एंड कैराफुड प्राइज़ था 1999 में। ओके, और मेयर्स ने 100 ईयर्स तक अपना लाइफ साइकिल को कंप्लीट करा था और 2004 में इनका डेथ हो गया था। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट था इस पेज से। ओके, इस पेज की बात करें, ये पेज, ये पूरा पेज आपके किसी काम के लिए नहीं है neet के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, अगर इस पेज की बात, बात करें तो ये पेज काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो जाता है neet पॉइंट ऑफ व्यू से। ये जो लाइन है, unicellular organism grow by cell division, जो भी यूनिसेलुलर सेल डिवीजन से ग्रो करते हैं। In majority of higher animal and plant growth and reproduction are mutually exclusive event. Exclusive का मतलब अलग अलग, ग्रोथ अलग चीज़ को कहते हैं और रिप्रोडक्शन अलग चीज़ को कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, in living organisms growth from inside. Living में ग्रोथ कहाँ से होता है? इनसाइड से होता है, जबकि नॉन लिविंग में ग्रोथ कहाँ से होता है? आउटसाइड से होता है। Okay, and growth can not be taken as defining property, एकदम याद रखना है, ग्रोथ को हम लोग डिफाइनिंग प्रॉपर्टी की तरह नहीं लेते हैं। इसके अलावा क्या हमें जानना है कि fungi multiplied and spread easily due to the millions of asexual spore. Okay, asexual spore millions होते हैं। नेक्स्ट, प्लेनेरिया में क्या होता है? ट्रू रीजनरेशन होता है। फंगस में और फिलामेंटस आल्गी और प्रोटोनेमा मोसेस, ये तीन चीज़ों में क्या होते हैं? मल्टीपल फ्रेगमेंटेशन होते हैं, फंगस में, फिलामेंटस एल्गी में और प्रोटोनेमा मोसेस में। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा जो सेटाइल्स होते हैं, म्यूल्स होते हैं, वर्कर बी और इनफर्टाइल कपल्स, ये कभी रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते, तो इन्हें आपको याद रखना है, ये डायरेक्टली पूछे जाते हैं। इसके अलावा डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में क्या आता है, तो आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन जो होता है वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में आ जाता है। एक चीज़ ये जानना है। ओके, इसके बाद कंससनेस जो होता है ये भी एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी होता है, ठीक है। बाकी इस पेज में बहुत कुछ नहीं जानना है, लास्ट में कुछ है। Biology is the story of life on the earth, biology is the story of evolution of living organism on the earth, और ये फ्यूचर, पास्ट और प्रेजेंट को लिंक करता है। बस ये तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है जो कि neet में जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। मैं आपको बस वही बता रहा हूँ कहाँ से क्वेश्चन आपके आएंगे। टोटल जो बायोडाइवर्सिटी है, टोटल जो स्पेसीज है 1.7 टू 1.8 मिलियंस है। इसके अलावा क्या-क्या प्रोसेस होते हैं, नोमेनक्लेचर, आइडेंटिफिकेशन, ठीक। लेकिन आपसे पूछा क्या जाएगा, I S B N का full form, international code for botanical nomenclature and international code of zoological nomenclature. अंतर देख लीजिए, जिसमें बोटनी है उसमें फॉर लगा हुआ है, जिसमें जूलॉजी है उसमें ऑफ लगा हुआ है। बस इसको थोड़ा आपको ध्यान में रखना है। जो भी बायोलॉजिकल नेम होते हैं उसमें दो नाम होता है, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कहते हैं, एक जेनरिक नेम होता है, एक स्पेसिफिक नेम होते हैं। और इसको कारोलस लिनियस ने सबसे पहले प्रैक्टिस में लाया था। इसके अलावा इस पेज में कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं नेमिंग के, जैसे मैंजीफेरा इंडिका तो मैंगो को कहते हैं। इसके अलावा क्या-क्या रूल्स हैं लिखने के लिए, तो biological names are generally written in Latin और इटैलिसाइज्ड। लैटिन में लिखते हैं, मतलब नेम लैटिन होता है और इटैलिसाइज्ड टाइपिंग करते हैं। ओके, फर्स्ट जो बायोलॉजिकल नेम का वर्ड होता है वो जीनस का होता है और सेकंड होता है स्पेसिस का। इसके आगे हैं, अगर हैंड रिटन करते हैं तो अलग-अलग लिखते हैं और अंडरलाइन कर देते हैं सेपरेटली। ओके, जो बायोलॉजिकल नोमेनक्लेचर में पहला नेम होता है जेनरिक नेम, उसका पहला अक्षर कैपिटल होता है, लेकिन स्पेसिस नेम में पहला अक्षर कैपिटल नहीं होता है। तो इतना चीज़ को आपको याद करके रखना है और कुछ खास नहीं है यहाँ पे। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे क्या है कि आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन और नोमेनक्लेचर, ये बेसिक होता है टैक्सोनॉमी का। ओके, तो ये आपको याद रखना है। सिस्टमेटिक्स किसको कहते हैं ये आपको पढ़ लेना है। ओके, और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ सिस्टेमा नेचरी कार्लस लिनियस का बुक था, ये आपको याद रखना होगा। Next taxonomic category, taxonomic hierarchy और टैक्सॉन क्या होता है ये आपको जान लेना है, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट स्पेसिस में स्पेसिस टर्म किसने दिया तो अर्नस्ट मेयर ने। इसके अलावा किसको पोटैटो को क्या कहते हैं तो सोलनम ट्यूबरम, लायन को क्या कहते हैं पैंथेरा लियो, ये सब आपको याद हो जाना चाहिए। इसके अलावा जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, potato and brinjal are two different species but both belong to genus Solanum. Okay, तो एक ये इंपॉर्टेंट है। एंड लायन और टाइगर और ये लिपार्ड तीनों के तीनों एक ग्रुप से हैं, कौन से, एक जीनस से हैं जिसका नाम है पार्डस, ठीक है, पैंथ sorry Panthera. Okay, Panthera leo, Panthera pardus और पैंथरा टिग्रिस। नेक्स्ट आती है बात फैमिली की। तो फैमिली में क्या है आपको याद करना है, सोलेनम में क्या क्या आ जाता है, पेटूनिया और धतूरा, sorry Solanum, petunia and धतूरा, ये तीनों सोलेनेसी में आ जाता है। लायन, टाइगर, कैट फेलिडी में आ जाता है। और फैमिली के लास्ट में ए ई लगा रहता है, बस इतना आपको जानना है, इसके आगे कुछ नहीं आने वाला, कुछ नहीं आने वाला। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठा के देख लेंगे। अगर यहाँ बात करें ऑर्डर में तो आपको ये जानना है कन्वोलुलेसी और सोलनेसी ये सब पोलीमोनेलस में आते हैं। फ्लोरल करेक्टर इनका वो होता है बेसिक। कार्निवोरा, फेलिडी और कैनिडी दोनों को अपने में इंक्लूड करता है, ये आपको जानना है। क्लास की बात करें तो मंकी, गोरिल्ला एंड गिबन्स, इन तीनों को हम मैमेलिया में रखते हैं, ठीक है, बस इतना आपको जानना है। और टाइगर, कैट, डॉग ये सारे किस में आते हैं, कार्निवोरा में। कार्निवोरा ऑर्डर होता है। ओके, फाइलम, फाइलम में आपको कुछ नहीं जानना है, किंगडम में कुछ नहीं जानना है, ये जानना है आप as we go higher from species to kingdom the number of common character goes increases, okay sorry decreases, okay. तो जैसे जैसे हम नीचे से ऊपर जाते हैं कॉमन कैरेक्टर डिक्रीज करता है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट लाइन है। इसके बाद ये चार्ट आपको पूरा याद होना चाहिए, ये चार्ट पूरा आपको याद होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं टैक्सोनॉमिकल ऐड की। तो जो टैक्सोनॉमिकल ऐड हैं उनका यूजेस कहाँ कहाँ होता है, तो एग्रीकल्चर में, फॉरेस्ट्री में और इंडस्ट्री में, ये आपको पता होना चाहिए। हर्बेरियम का क्या यूज है, तो ये स्टोर हाउस है, कलेक्टेड प्लांट स्पेसिमेन को सुखाकर प्रेस कर कर प्रिजर्व कर देते हैं, सीट पे रखते हैं। और हर्बेरियम जो है इसमें क्या-क्या होता है, तो यहाँ पे जो भी चीज़ें अंडरलाइन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद कर लेना होगा। उसमें डेट, प्लेस, कलेक्शन का ठीक, English name, local name, botanical name, family name और कलेक्टर का नाम, ये सब चीज़ें होता है। और इसको क्विक रेफरल सिस्टम भी कहते हैं। अगर बोटेनिकल गार्डन की बात करें तो यहाँ पे कलेक्शन ऑफ लिविंग प्लांट्स होते हैं और उन पे इंडिकेटेड होते हैं बोटेनिकल नेम और साइंटिफिक नेम, फैमिली का नाम, तीन चीज़। सबसे बड़ा ये फेमस है बोटेनिकल गार्डन क्यू इंग्लैंड में, इंडियन बोटेनिकल गार्डन हावड़ा में है और national botanical garden institute Lucknow में है। तो ये जो फेमस है उनका नाम याद कर लेना है। और अगर म्यूजियम की बात करें तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में होते हैं, जैसे कॉलेज और स्कूल में। इसमें एनिमल और प्लांट्स के स्पेसिमेन को प्रिजर्व करके रखा जाता है। इंसेक्ट को इंसेक्ट बॉक्सेस में कलेक्ट करके किल करके पिन कर दिया जाता है। और लार्जर एनिमल्स जैसे बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गए, इनको स्टफ्ड करके प्रिजर्व किया जाता है, यानी उसके अंदर भूसा भर के प्रिजर्व किया जाता है। Museum often have collection of skeleton of animals too, इसमें स्केलेटन भी रखते हैं। ओके, अब बात करते हैं जूलॉजिकल पार्क। तो जूलॉजिकल पार्क में प्रोटेक्टेड इन्वायरमेंट में एनिमल्स को रखते हैं, उनके फूड हैबिट और बिहेवियर को स्टडी करते हैं। इसके अलावा कुछ नहीं जानना है, जैसे कि इसका एग्जाम्पल जू हो जाएगा। अब बात करते हैं की की, तो की की as another taxonomical aid for identification of plant and animal based on similarity and dissimilarity. की से बहुत ज़्यादा सवाल आता है, सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी पे बेस्ड है। ओके, और इसमें जो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर होता है उसको कॉपलेट कहते हैं, और कॉपलेट देख के ही हम वो चॉइस मेड करते हैं, चॉइस करते हैं, अपोजिट ऑप्शंस होते हैं, ठीक है। और ईच स्टेटमेंट को इसमें लीड कहते हैं, याद रखना है एकदम। और की are generally analytical in nature, analytical होता है यानी यस और नो में हम इसके आंसर्स करते हैं। अब बात करते हैं, ये जो चीज़ आप लोग छोड़ देते हैं ये खासा इंपॉर्टेंट है। फ्लोरा, मैनुअल्स, मोनोग्राफ, कैटलॉग, ये सब भी होता है। इसमें क्या होता है तो बता देते हैं। फ्लोरा में क्या होता है, किसी भी एरिया के टोटल प्लांट्स अकाउंट होते हैं। जैसे अगर आप पटना में रहते हैं तो पटना में रहने वाले टोटल प्लांट्स, ओके। उसके बाद आता है अगर बात मैनुअल्स की, तो ये टोटल प्लांट और एनिमल के बारे में बताता है जो एक पार्टिकुलर एरिया में पाए जाते हैं। मोनोग्राफ में क्या होता है कि इंफॉर्मेशन होता है केवल एक टैक्सॉन के बारे में, ओके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से 12 मिनट में आपका ये चैप्टर समाप्त हुआ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो please like, comment and share.